फ्रेंड्स, आप सबका हमारे चैनल Indian Airlines में स्वागत है। आज का ये वीडियो एक ट्वीट को लेकर रहने वाला है। इसके अलावा हम लोग जानेंगे कई फ्लाइटों के लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन को लेकर। इसके अलावा हम लोग बात करेंगे इस समय फ्लाइटें केवल केरला के लिए ही क्यों जा रही है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर हमें ये ट्वीट मोहम्मद मुश्ताक जी ने लिखा था कल शाम। हम आपको बताना चाहेंगे कि उन्होंने क्या लिखा था उस ट्वीट में, जिस कारण से हमें ये वीडियो बनानी पड़ी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम आपको बताना चाहेंगे कि इनका ट्वीट सऊदी से फ्लाइटों को चालू करने को लेकर था। फ्रेंड्स, आपके सामने इनका ये ट्वीट है, जहां पर ये हमें एक वीडियो बनाने के लिए बोल रहे हैं कि पूछो इन हुकूमत के ठेकेदारों से कि सऊदी से केवल छः से आठ फ्लाइटें ही क्यों हैं और वह भी केरला के लिए, बाकी के लोग कहाँ जाएंगे, क्या वह मर जाएं, और इसके अलावा जो लोग वहाँ पर फंसे हुए हैं वह कब तक सब्र करें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे कि इनका ये ट्वीट पूरे तरीके से सही है। यहाँ पर बाकी सभी जगहों से धीरे धीरे फ्लाइटों की शुरुआत हो चुकी है और यहाँ पर आने वाले समय में लगभग सभी देशों से कम या ज़्यादा लेकिन फ़्लाइटें उनके देश में जा रही है। लेकिन अभी तक सऊदी से बहुत ही कम फ़्लाइटों की परमिशन मिल पाई है। अभी भी सऊदी में लाखों लोग फंसे हुए हैं जो कि देश में आना चाहते हैं, लेकिन उनके लिए यहाँ पर किसी भी तरीके की कोई भी व्यवस्था सरकार के द्वारा नहीं की जा रही है। यहाँ पर ये बात सच में सोचने वाली है कि सरकारें यहाँ पर ऐसा क्यों कर रही है, केवल सऊदी वालों के साथ और उनके लिए यहाँ पर फ्लाइटों की शुरुआत क्यों नहीं कर रही है। इन सब के अलावा जिन लोकेशंस के लिए फ़्लाइटें चलाई जा रही हैं उनमें केवल केरला के लिए ही फ़्लाइटों को रखा जा रहा है, देश के बाकी राज्यों के लिए फ़्लाइटों को क्यों नहीं रखा जा रहा। फ्रेंड्स, यदि आप यहाँ पर रेगुलर फॉलो कर रहे होंगे तो आपने भी नोटिस किया होगा कि इस समय दस में से आठ फ़्लाइटें केरला के लिए ही रखी जा रही है। यहाँ पर आज भी कुछ फ्लाइटों की कुछ लिस्ट आई है जो कि Twitter पर एयर इंडिया एक्सप्रेस के Twitter हैंडल अकाउंट से जारी किया गया है, जो आपको इस स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। इनमें भी कुछ नई फ्लाइटों की बुकिंग के बारे में बताया जा रहा है जिनकी बुकिंग चालू हो चुकी है। इसकी जानकारी आप लोगों के साथ हमने Twitter पर भी शेयर कर दी थी और हम उम्मीद करते हैं कि आपने इन टिकटों की बुकिंग भी कर ली होगी। लेकिन फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे कि इनमें से भी ज़्यादातर फ्लाइटें जो है वह सभी की सभी केरला और बाकी साउथ इंडिया के दूसरे राज्यों के लिए है। फ्रेंड्स, हमें यहाँ पर केरला से या फिर साउथ इंडिया के दूसरे राज्यों से कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम यहाँ पर चाहते हैं कि बाकी सभी राज्यों में भी फ्लाइटों की अनुमति मिलनी चाहिए, जिस तरीके से केरला और साउथ इंडिया के दूसरे राज्यों को मिल रही है, ताकि बाकी के जो लोग फंसे हुए हैं वह लोग भी अपने घर जा सकें। फ्रेंड्स, हम यहाँ पर लगातार फ्लाइटों को चलाने को लेकर Hardeep Singh Puri और बाकी गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स को ट्वीट करते रहते हैं और आपकी ट्वीट भी हम लोग रिट्वीट करते रहते हैं ताकि दूसरे लोगों तक और बाकी सभी को आपकी प्रॉब्लम के बारे में पता लग सके।
इसके अलावा फ्रेंड्स, आपके कुछ और भी सवाल हैं जो आप गवर्नमेंट से पूछना चाहते हैं तो आप आइए Twitter पर हमें फॉलो कीजिए और हम सब मिलकर सवाल पूछते हैं इन हुकूमत के ठेकेदारों से, जैसा कि मोहम्मद मुश्ताक जी ने अपने ट्वीट में लिखा है। फ्रेंड्स, अभी के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। कुछ फ्लाइटों की परमिशन मिल रही है, आप Twitter पर हैं तो फॉलो कीजिए और जैसे ही यहाँ पर टिकट लाइव होते हैं आप अपनी टिकट की बुकिंग करने की कोशिश कीजिए। यदि आपने अभी तक अपनी टिकट की बुकिंग नहीं की है तो जाइए चेक कीजिए, हो सकता है कि आपको टिकट मिल जाए। इसके अलावा फ्रेंड्स, नई फ़्लाइटों की इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और Twitter पर हमें फॉलो कीजिए ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।